भिलायतीन के सिर्सागेट चौक पर वेतन विसंगती दूर करने की मांग को लेकर विधान सभाग हिराव करने जा रहे 36 गर सहायक सिक्षक फेडरेशन के सिक्षकों को पुलिस ने पकड़ा भिलायतीन पुलिस ने फेडरेशन के प्रदेश सचिव सुखनंदन यादव को उनके चरोदा निवास से पकड़ लिया इसी तरह जिलाध्यक्ष ब्रिजकुमार यादव एवं अन्य सिक्षकों को भिलायतीन के सिर्सागेट चौक से पकड़ा इसे लेकर फेडरेशन के प्रदेश सचिव सुखनंदन यादव जिलाध्यक्ष गिरीश यादव एवं सीएसपी कौशलेंदर पटेल ने अपनी प्रतिक्रिया दी सरकार इसे घबरा गई है और सरकार वादा खिलाफी कर रही है क्योंकि 5 सितंबर को सरकार ने कमिटी बनाए थी जो 90 दिन की कमिटी थी जिसमें उन्होंने सिक्षा मंतर जी थे अमारे प्रमुक सच्यू मौद है थे माननी मुख्य मंतर जी थे उन्होंने कहा थे कि 90 दिन के अंदर आपकी वेतन विसंगती दूर कर दी जाएगी लेगिन पिछले जो सितंबर है सितंबर के बाद आज एक साल होने आ रहा है लेकिन अभी तक सरकार ने किसी परकार का संग्यान नहीं लिया ना कमिटी ने किसी परकार का रिपोर्ट दिया है दुरुग जिल में लगब विधान सबा गेरा रहएपूर बुढ़ा तराफ से विधान सबा के लिए कुच करने वाले थे लेकिन विभिन छेतरों से आने वाले संहिटषकों को साशन प्रसासंद्वारा रास्ते में ही रोख दिया गया जबकि चतिश कर साय सिखशकद्रेशन दोरा लोके ठांतरी तर आप एक निंदापरस्टाव आएंगे हम लोग कि इस तरह से हम वे रास्ते में बीच में रोका गया है जह्था मुझा जा रहा था हारा स्रपार को स्मुचिना चाहिए कि यह सिख्छा किस तरह से नहीं किसी प्रागार के हम कड़ता है तो कड़ जाए सारा जीवन संगर समय कदम कदम पर समझाता बस और नहीं सरकार को सोचने चाहिए हमारी मांगों को कमीटी तो बना दी गए लेकिन कमीटी का रिपोर्ट अभी तक कमीटी में तीन महने के अंदर आप लोग को मांगों को पिछले 5 सितंबर 2021 को कमीटी बनाई थी लेकिन 5 सितंबर से लेकि आज आठ मैना लग बग हो गया जुलाई अभी तक कमीटी का किसी प्रकार का रिपोर्ट नहीं आया है हमारे दौरा एक रूटीन चेकिंग पॉइंट लगाया गया था पूरे जीले भर में लगबा सभी जगा जहें सीरसा गेट में हैं कुमारी टोल प्लाजा में जिसमें हमें ग्यात हुआ था कि सिक्षा कर्मियों के दौरा राज इस तरी एक विरोध प्रदेशन करने के लिए सब्सक्राइब के लिए जा रहे थे जिनको जिने अवे पता चलने पर हमारे दौरा इन्हें रोका गया और समझाई लेकर यहां पर छोड़ा जा रहे हैं